हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are good और ये फिर से आपका स्वागत है हमारे अपने चैनल NB Commerce hub में। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर थोड़े से बात करेंगे जो नोटिफिकेशन आपका निकला है UKPSC Assistant Accountant और ऑडिटर के टाइपिंग से रिलेटेड, तो उसके बारे में हम थोड़े से बात करने वाले हैं। काफ़ी क्वेरीज आपकी आ रही थी, काफ़ी मैसेजेज आपके आ रहे थे, तो उससे रिलेटेड कुछ क्वेरीज की बात करेंगे जो पहले मैंने सॉल्व करी हुई है, फिर भी आप लोग बार बार वही क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो चलिए एक छोटी सी वीडियो बनाते हैं और उस पर हम लोग उसको देखते हैं। अब सबसे पहले आपको पता है यहाँ पे विज्ञप्ति जारी हो चुकी है। विज्ञप्ति इन the sense कि ये आपका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इसके अंदर वही सारी चीज़ें हैं। ऑनलाइन प्रेफरेंस आपको भरनी है और इसके अलावा टाइपिंग की डेट आपकी आ गई है, टाइपिंग का एडमिट कार्ड आपके आ गए हैं, सारी चीज़ें वही हैं जो पहले मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताई थी। तो चलिए इसके अंदर क्या नया है उसको समझते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। एक तो आपका एनएसएस का अगर आपके पास में बी सर्टिफिकेट है तो वो आपका यहाँ पे यूज हो सकता है। वन निगम या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंदर इसको प्रेफरेंस दी जा रही है, तो उसके लिए एनएसएस का बी सर्टिफिकेट है, तो जब आप प्रेफरेंस बेसिकली भरेंगे अपने डिपार्टमेंट की तो वहाँ पे आपका आएगा एनएसएस बी सर्टिफिकेट आपके पास में है या नहीं है, तो उसकी डिटेल वहाँ पे आप फिल कर सकते हैं। दूसरी चीज़ इसके अंदर क्या है, यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा अभिलेख सत्यापन के समय आयोग कार्यालय में जमा किए गए अभिलेख प्रश्नगत परीक्षा के संगत सेवा नियमावली तदनुसार विज्ञापन में उल्लिखित शर्तानुसार सम्यक नहीं पाए जाते हैं तो हिंदी टंकण परीक्षा में सफल होने के बावजूद वैसे अभ्यर्थी को प्रश्नगत चयन प्रक्रिया हेतु विचारित नहीं किया जाएगा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जो आपका डीबी हो चुका, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका हो चुका, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद अगर आपके डॉक्यूमेंट सही नहीं पाए गए हैं, अगर आपके पास डॉक्यूमेंट में कोई गलती होती है, अगर आपके डॉक्यूमेंट्स फर्जी होते हैं या फिर जिस चीज़ के लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो क्वालिफिकेशन आपके पास में नहीं है, तो उस केस में आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा। दूसरी बात आपको कैसे पता चलेगा, देखिए जब आप डीवी के लिए गए होंगे तो आयोग के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं जो आपका डीवी कर रहे हैं बेसिकली, तो उन्होंने आपको बताया होगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगने हैं और ज़्यादा, इसके अलावा आपके सारे डॉक्यूमेंट सही हैं या नहीं है, वहाँ पे क्लैरिफिकेशन आपको मिल रहा होगा। ठीक, जिसको बेसिकली डॉक्यूमेंट पोस्ट करने थे उन्होंने पोस्ट कर भी दिए होंगे, आयोग को मिल भी गए होंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप क्लैरिफाई कर सकते हैं, कोई गलती तो नहीं रहेगी, कुछ यहाँ पे कोई त्रुटि तो नहीं रहेगी डॉक्यूमेंट्स में। और जिनके फर्जी डॉक्यूमेंट है बेसिकली वो तो पकड़े ही जाएंगे, वो तो बाहर किए ही जाएंगे और किए भी जाने चाहिए, क्योंकि वो जो रियल कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पे आ, क्या करेंगे, जॉब ले लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे सारी चीज़ें चेक होंगी, सब कुछ डिटेल में चेक होगा। ऐसा नहीं कि आपको जॉब ऐसे ही ईजिली दे दी जाएगी, हर एस्पेक्ट से आपकी चीज़ें चेक की जाएंगी और उसके बाद फिर आपका फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर होगा। तो ये यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा एक जो क्वेरी आ रही थी आपकी सबसे ज़्यादा जो आ रही थी वो आ रही थी टाइपिंग से रिलेटेड। अब टाइपिंग का जो नोटिफिकेशन है उसके अंदर एक पॉइंट डाला हुआ है जो कि है सिक्स सिक्सटी सेवन की डिप्रेशन आपकी होनी चाहिए। ये पॉइंट यहाँ पर डाला गया है। फोर थाउजेंड की डिप्रेशन पर आवर, तो ये तो है ही खैर। तो जो स्टूडेंट है वो कन्फ्यूजन में इसमें इसलिए है क्योंकि सिक्स सिक्सटी सेवन यहाँ पे दिया हुआ है, क्योंकि हमने जो बात करी थी वो फोर थाउजेंड की डिप्रेशन की करी थी, वर्ड पर मिनट की बात भी करी थी और ये बात भी करी थी, लेकिन इस पर किसी ने पहले ध्यान नहीं दिया लास्ट वीडियो के अंदर, और अभी स्टूडेंट को इसके अंदर कन्फ्यूजन हो रहा है कि सिक्स सिक्सटी सेवन बेसिकली है क्या।
तो क्या ये आपकी स्पीड के अंदर एक्यूरेसी ज़्यादा है या क्या चीज़ है, तो उसको हम समझते हैं। देखिए इसके अंदर कोई भी चीज़ अलग नहीं है, सेम वही चीज़ है, बट थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। कैलकुलेशन क्या करनी है आपको, जैसे आपको पता है आपको मांगे कितनी स्पीड गई है, फोर थाउजेंड के डी पी एच। अब ये जो वर्ड है याद होना चाहिए, के डी पी एच का मतलब क्या होता है, key depression per hour. Per hour का मतलब क्या हो गया, एक घंटे में कितनी की डिप्रेशन आपकी बन रही है। लेकिन हमको तो चाहिए कितने मिनट के लिए, दस मिनट के लिए। अब दस मिनट के लिए क्या, मैं एक मिनट के लिए पहले निकाल लेता हूँ। अगर आप इसको सिक्सटी से डिवाइड करते हैं, अगर आप फोर थाउजेंड की डिप्रेशन पर आ रहा है ना, तो मैं एक मिनट में कितनी की डिप्रेशन मेरी बन रही है, कितनी की मैं प्रेस करूँगा वो मैं निकालना चाह रहा हूँ, तो उस केस में मैं इसको सिक्सटी से डिवाइड कर दूंगा। तो सिक्सटी से डिवाइड करने के बाद मेरे पास कुछ यहाँ पर डेटा आएगा, sixty six point six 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 आएगा, मतलब वो राउंड अप करके सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन यहाँ पे हो जाता है। ये आ गया की डिप्रेशन पर मिनट, के डी पी एम। ये मेरे पास में क्या आ गया, sixty six point seven K D P M, मतलब के की डिप्रेशन पर मिनट यहाँ पे आ गया है। अब आपको पता है आयोग के अंदर कितने मिनट की टाइपिंग होने जा रही है, टाइपिंग होने जा रही है दस मिनट की। अगर एक मिनट में सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन है तो दस मिनट में कितना हो जाएगा, इसको आप मल्टीप्लाई कर देंगे टेन से, तो आपके पास डेटा आ जाएगा sixty six seven, six six seven. तो सिक्स सिक्स सेवन ये आपकी की डिप्रेशन हो जाएगी। की डिप्रेशन कितने मिनट के लिए, दस मिनट के लिए। तो यही डेटा वहाँ पे दिया गया है सिक्स सिक्सटी सेवन की डिप्रेशन आपकी मिनिमम होनी चाहिए। यही आपके फोर थाउजेंड के डी पी एच का स्कोर होता है, जिसके अंदर मिनिमम जो वर्ड की मैं बात करूं बेसिकली उसके अंदर थर्टीन पॉइंट समथिंग आपकी वर्डिंग बनती है, जो आप, आ, वर्ड पर मिनट की बात यहाँ पे कर रहे हैं। तो अपने हिसाब से आप लोग अपनी स्पीड को मेंटेन कर सकते हैं। जितनी ज़्यादा स्पीड आपकी उतना आपको benefit, basically benefit in the sense आपको कॉन्फिडेंस उतना अच्छा आएगा। ऐसा नहीं कि नंबर आपको ज़्यादा मिल जाएंगे, नंबर तो सभी को बराबर मिलेंगे, जितने नंबर आपके रिटर्न में है उतना ही नंबर मिलेंगे, क्योंकि इसमें कोई नंबर का सीन है नहीं आपके टाइपिंग में, तो वो जस्ट क्वालिफाई आपको करनी है। बट हाँ, आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए जितनी ज़्यादा टाइपिंग की आपकी स्पीड जितनी अच्छी हो सके वो आप यहाँ पे बना सकते हैं। ठीक है बात, तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैंने इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को दी है। I hope कि आपको आपकी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। इसके अलावा डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस भरने का भी आपका काफ़ी टाइम है, तो एनालिसिस कर सकते हैं आप लोग काफ़ी, उसके बाद ही डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस को आप यहाँ पे फिल करें। और दूसरी चीज़ ऑडिटर का भी उसके अंदर है। ऑडिटर वाले जो बच्चे हैं वो पूछ रहे थे कि इसके अंदर हम लोग ऑडिटर का कैसे चूज़ करें। सबसे लास्ट में जाएंगे डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस में तो आपको ऑडिटर का यहाँ पर मिलेगा, तो उसको आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। और तीसरी और लास्ट बात यहाँ पर क्या है, कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने फॉर्म भरने के टाइम पे सिर्फ ऑडिटर को चूज किया था। अब ये गलती से हुआ है उनसे या फिर उन्होंने जानबूझ के ऐसा किया है ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन काफ़ी स्टूडेंट के मैसेज आ रहे थे कि उन्होंने सिर्फ ऑडिटर को ही चूज किया है और ऑडिटर अकाउंटेंट असिस्टेंट अकाउंटेंट का चूज नहीं किया। तो वो इस बात से वरी हैं कि उनकी जो डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस है वो विंडो भी यहाँ पे नहीं आ रही है, साथ में एडमिट कार्ड भी नहीं आया।
अब एक चीज़ मुझे बताइए, ये सीधी सी बात है, अंडरस्टूड है बात। अगर आपने ऑडिटर के लिए अप्लाई किया है तो पहले ही मैंने ऑडिटर के लिए बताया था, इसके अंदर आपकी टाइपिंग तो होनी नहीं है। दूसरी बात, डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस कुछ मांगी नहीं जानी है, क्योंकि जो डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस मांगी गई है वो सिर्फ असिस्टेंट अकाउंटेंट के लिए मांगी गई है, ऑडिटर के लिए कोई डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस नहीं है। तो ऑडिटर की जो अपॉइंटमेंट होगी वो बाद में पता चलेगा कि कहाँ पे अपॉइंटमेंट हो गई। तो ये नोटिफिकेशन या ये जानकारी अभी इसके अंदर कुछ भी नहीं है, आपको जस्ट क्या करना है, पोस्ट चूज करना है। तो ऑडिटर में जिसने भी अप्लाई किया था उसके लिए ना एडमिट कार्ड आएगा क्योंकि टाइपिंग है नहीं, दूसरी बात ना डिपार्टमेंटल प्रेफरेंस आएगा क्योंकि वो भी नहीं भरनी है। तो इसलिए इसमें वरी होने की ज़रूरत नहीं है। आपने अगर ऑडिटर के लिए अप्लाई किया है तो अगर आपका, आपके मार्क्स अच्छे हैं तो ऑडिटर में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अदरवाइज अगर आपका असिस्टेंट ऑडिटर में नहीं होता बाई चांस, तो उस केस में आप असिस्टेंट अकाउंटेंट में भी सिलेक्शन नहीं पा सकते हैं। और क्या अब आगे हम लोग असिस्टेंट अकाउंटेंट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं? अभी जब आपका टाइपिंग होने वाला है, कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं वो पूछ रहे हैं, तो नहीं कर सकते क्योंकि आपकी जो फाइनल रिजल्ट है वो बेसिकली इसी बेसिस पे आएगा, आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, और एडमिट कार्ड भी उसी बेस पे जारी हुए हैं जिस बेस पे आपने यहाँ पे अप्लाई किया हुआ था। तो इसमें फर्दर मेरे हिसाब से कोई यहाँ पे पॉसिबिलिटी नहीं है कि आपको अब असिस्टेंट अकाउंटेंट के लिए यहाँ पे आ, क्या किया जाएगा, असाइन किया जाएगा, तो उसके लिए कोई यहाँ पे पॉसिबिलिटी नहीं है। ठीक है, तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ बात करेंगे। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye.